थोड़ी ही देर में शुरू होगा चेन्नई सुपर किंग्स और कोलकाता नाइट राइडर्स के बीच IPL 2022 का पहला मुकाबला। टीमों में हुए चार बड़े बदलाव। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर हमारे चैनल Dev Cricket में। IPL 2022 का पहला मुकाबला मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में खेला जाने वाला है। इस मुकाबले के लिए चेन्नई सुपर किंग्स और कोलकाता नाइट राइडर्स की टीमों की प्लेइंग इलेवन का ऐलान हो चुका है। दोनों टीमों में हमें चार बड़े बदलाव देखने को मिलने वाले हैं और ये टीमें बन चुकी है सबसे मजबूत। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिरकार कौन सी टीम होने वाली है सबसे मजबूत। साथ ही हम जानेंगे कि दोनों टीमों की प्लईंग-11 क्या होने वाली है, किन बड़े बदलावों के साथ ये टीमें मैदान पर उतरने वाली है और साथ ही हम जानेंगे कि यह मुकाबला कब खेला जाएगा, कितनी बजे खेला जाएगा, इस मुकाबले का लाइव प्रसारण कहाँ पर होने वाला है, इस मुकाबले से जुड़ी तमाम जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे। तो दोस्तों, बने रहे इस वीडियो के अंत तक। और साथ ही अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी फेवरेट टीम इस आईपीएल के मैदान में कमाल का परफॉर्मेंस करके दिखाए तो हमारे इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। हमने इस वीडियो का लाइक टारगेट रखा है मात्र सौ लाइक, तो उम्मीद है दोस्तों आप जल्द इस लाइक टारगेट को पूरा करेंगे। और साथ ही अगर आप भी चाहते हैं कि आप आईपीएल से जुड़ी कोई भी खबर मिस ना कर पाए तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा ले। और आज आप कौन सी टीम को सपोर्ट कर रहे हो, आप अपनी फेवरेट टीम का नाम कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो दोस्तों, आज के इस महा मुकाबले में champion team Chennai Super Kings और उप champion team Kolkata Knight Riders की टीम में हमें कई बड़े बदलावों के साथ उतरती हुई दिखने वाली है। दोनों टीमों ने अपने कप्तानों को भी बदल लिया है और अपने नए कप्तानों के साथ मैदान में उतर रही है। एक तरफ चेन्नई सुपर किंग्स की कप्तानी सर Ravindra Jadeja करते हुए दिखेंगे तो दूसरी तरफ कोलकाता नाइट राइडर्स की कप्तानी S Iyer करते हुए दिखने वाले हैं। ऐसे में दोनों टीमों के लिए यह मुकाबला काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि दोनों नए कप्तान चाहेंगे कि वह अपनी टीमों के लिए शानदार शुरुआत करें। Ravindra Jadeja की लीडरशिप की हम बात करें तो सर जडेजा ने पिछले पंद्रह सालों से किसी भी टीम की कप्तानी नहीं की है। जब जडेजा अंडर नाइनटीन में खेलते थे तब उन्होंने सौराष्ट्र की कप्तानी की थी। इसके बाद उनसे लेकर अब तक उन्होंने किसी भी टीम की कप्तानी नहीं की है। तो वहीं पर कोलकाता नाइट राइडर्स के कप्तान S Iyer ने दिल्ली कैपिटल्स की कप्तानी करते हुए टीम को फाइनल तक भी पहुंचाया था। ऐसे में यहां पर S Iyer की तुलना में जडेजा के पास कप्तानी का अनुभव की कमी रहने वाली है, लेकिन फिर भी महेंद्र सिंह धोनी के साथ से जडेजा टीम की कप्तानी को अच्छे से कर पाएंगे। ऐसे में यहाँ पर महेंद्र सिंह धोनी का जडेजा के साथ खड़े होने से टीम अभी भी काफी मजबूत नजर आ रही है। वहीं दोस्तों, अब हम बात करें कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम की, तो इस टीम के पास कई युवा बल्लेबाज मौजूद है जो कि काफ़ी शानदार बल्लेबाजी करके दिखा सकते हैं। बल्लेबाजी में इस टीम के पास वेंकटेश अय्यर, S Iyer, नीतीश राणा, अजिंक्य रहाणे जैसे चार विस्फोटक बल्लेबाज मौजूद है।
जो कि कभी भी टीम के लिए काफ़ी शानदार बल्लेबाजी करते हुए टीम का पासा पलट सकते हैं। तो वहीं पर विकेट कीपर के तौर पर इस टीम के पास सैम बिलिंग्स मौजूद है, जो इनके पास की टी ट्वेंटी का अच्छा खासा अनुभव है। वहीं पर ऑलराउंडर खिलाड़ियों के तौर पर इस टीम के पास सुनील नारायण, आंद्रे रसल जैसे ऑलराउंडर खिलाड़ी मौजूद है, जो कि शानदार बल्लेबाजी के साथ साथ शानदार गेंदबाजी भी टीम के लिए करके दिखा सकते हैं। वहीं पर बल्लेबाजी का सबसे मजबूत पक्ष होने वाला है इस टीम का। तो वहीं पर गेंदबाजी में, तेज गेंदबाजी में इस टीम के पास उमेश यादव मौजूद है। तो वहीं पर वरुण चक्रवर्ती इस टीम के लिए काफ़ी शानदार स्पिन डिपार्टमेंट की भूमिका निभा सकते हैं। तो वहीं पर शिवम मावी भी इस टीम के लिए अच्छी खासी गेंदबाजी करके दिखा सकते हैं। इस टीम की सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी युवा बल्लेबाजों के ऊपर रहने वाली है। वहीं दोस्तों, इसके खिलाफ में उतरने वाली चेन्नई सुपर किंग्स की टीम की बात करें तो इस टीम का सबसे मज़बूत पक्ष होने वाला है बल्लेबाजों की फौज। इस टीम की सबसे बड़ी ताकत होने वाली है टीम की बैटिंग लाइन। बैटिंग लाइन में इस टीम के पास एक से बढ़कर एक अनुभवी बल्लेबाज मौजूद है। इस टीम ने हमेशा से ही रणनीति रही है कि पुराने खिलाड़ियों को अपने साथ जोड़कर अपनी टीम को बिखरने ना दिया जाए। तो इस बार भी इस टीम ने आठ खिलाड़ी वहीं खेलते हुए दिखने वाले हैं जो कि पहले से इस टीम का हिस्सा थे। इनमें से मात्र एक मोइन अली शुरुआती मुकाबलों में हमें खेलते हुए नहीं दिखेंगे। बाकी के सातों खिलाड़ी हमें इस टीम की तरफ़ से खेलते हुए दिखने वाले हैं। इस टीम की हम गेंदबाजी की बात करें तो गेंदबाजी में डीजे ब्रावो टीम के लिए काफ़ी शानदार गेंदबाजी करके दिखा सकते हैं। तो वही वहीं पर एडम मिलने भी तेज गेंदबाजी में काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस करके दिखा सकते हैं। तो इनके साथ ही Chris Jordan allrounder Ravindra Jadeja team के लिए काफ़ी शानदार गेंदबाजी करने वाले हैं। वहीं दोस्तों, हम दोनों टीमों का कंपैरिजन करें तो यहाँ पर दोनों टीमें काफ़ी मज़बूत नज़र आ रही है। कोई भी टीम किसी भी टीम के ऊपर भारी पड़ सकती है। वहीं दोस्तों, हम इन दोनों टीमों के हेड टू हेड आंकड़ों की बात करें तो अब तक ये दोनों टीमें 28 बार एक दूसरे के आमने सामने आ चुकी है, जिसमें से 17 मुकाबलों को चेन्नई सुपर किंग्स की टीम ने अपने नाम पर किया है। तो वहीं पर कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम ने भी नौ मुकाबलों में जीत दर्ज की है। वहीं दोस्तों, अब हम बात करें दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन की तो कुछ इस प्रकार से होने वाली है। कोलकाता नाइट राइडर्स की प्लेइंग इलेवन की हम बात करें तो इस टीम की तरफ़ से ओपनिंग पेयर में हमें खेलते हुए दिखेंगे वेंकटेश अय्यर के साथ अजिंक्य रहाणे। तो नंबर तीन पर खेलते हुए दिखेंगे Shreyas Iyer तो नंबर चार पर खेलते हुए दिखने वाले नीतीश राणा। तो इस टीम की तरफ़ से नंबर पाँच पर खेलते हुए दिखेंगे विकेट कीपर सैम बिलिंग्स तो नंबर छः पर खेलते हुए दिखेंगे आंद्रे रसल तो नंबर सात पर खेलते हुए दिखेंगे ऑलराउंडर सुनील नारायण। तो नंबर आठ पर खेलते हुए दिखेंगे चमिका करुणारत्ने तो नंबर नौ पर खेलते हुए दिखेंगे शिवम मावी तो दस पर खेलते हुए दिखने वाले वरुण चक्रवर्ती तो नंबर ग्यारह पर खेलते हुए दिखेंगे उमेश यादव। इस टीम की तरफ़ से हमें टीम साउथी शुरुआती मुकाबलों में खेलते हुए नहीं दिखने वाले हैं। वहीं पर इस टीम की तेज गेंदबाजी में थोड़ी सी कमी रहने वाली है, लेकिन फिर भी देखा जाए तो ये टीम काफ़ी शानदार नज़र आ रही है। वहीं दोस्तों, अब हम बात करें चेन्नई सुपर किंग्स की प्लेइंग इलेवन की तो मैं इस टीम की तरफ़ से ओपनिंग पेयर में खेलते हुए दिखेंगे ऋतुराज गायकवाड़ के साथ डेविन कॉनवे।
ये दोनों खिलाड़ी टीम के लिए ओपनिंग करते हुए दिखेंगे और टीम को काफ़ी शानदार शुरुआत दिलाएंगे। तो वहीं पर नंबर तीन पर खेलते हुए दिखेंगे रॉबिन उथप्पा, तो चार पर अंबाती रायडू, तो पाँच पर टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी, तो नंबर छः पर इस टीम के नए कप्तान सर Ravindra Jadeja, तो नंबर सात पर ऑलराउंडर शिवम दुबे, तो नंबर आठ पर डीजे ब्रावो, तो नंबर नौ पर महीश तीक्षणा या क्रिस जॉर्डन में से कोई एक खिलाड़ी हमें इस टीम की तरफ से नंबर नौ पर खेलता हुआ दिखेगा। तो नंबर दस पर खेलते हुए दिखेंगे तुषार देशपांडे, तो ग्यारह पर खेलते हुए दिखेंगे एडम मिल्ने। तो दोस्तों इन दोनों टीमों के मध्य यह मुकाबला आज भारतीय समयानुसार शाम को सात बजकर तीस मिनट पर शुरू होने वाला है। इस मुकाबले का आयोजन मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में होने वाला है। साथ ही इस मुकाबले का लाइव प्रसारण मोबाइल में डिज्नी प्लस हॉटस्टार और टीवी में स्टार स्पोर्ट नेटवर्क पर होने वाला है। तो दोस्तों इन दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन को देखने के बाद आपको क्या लगता है, कौन सी टीम इस मुकाबले को जीत पाएगी? हमें अपने विचार कमेंट करके जरूर बताएं और साथ ही साथ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए।